हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में बिहार सचिवालय के लिए आप प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन देख रहे हो, जो कि प्लेटफॉर्म वॉल्यूम थर्ड का आज का यह आपका क्लास है। इससे पहले आप लोगों को सेट नंबर वन टू एट का क्लास, साथ ही साथ बिहार सचिवालय के लिए घटना चक्र है, प्लेटफॉर्म एडुटेरिया, एमबी पब्लिकेशन स्पार्क है, काफ़ी सारा क्लास दिया जा चुका है। आप प्ले लिस्ट आकर चेक कर लीजिएगा। आइए आज के इस क्लास का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को देखते हैं। सबसे पहला सवाल कह रहा है, दातिया वाकर कहलाने वाली कौन सी किताब दातिया का उल्लेख करती है? ऑप्शन आपका यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा, महाभारत। पता है आपको कि महाभारत जो है किताब ये दातिया का उल्लेख करती है। दातिया जो है ना, ये शहर का ये मध्य प्रदेश में है, इसके बारे में महाभारत में दिया हुआ है। महाभारत का पुराना नाम आपको पता होगा, जय संहिता है। नंबर सेकंड कह रहा है, भारत में पहली कंप्यूटर साक्षर पंचायत इन सब में से कहाँ पर? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केरल में स्थित है। नंबर थर्ड है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ पर आयोजित किया गया? Option A right answer Bali, यानी कि इंडोनेशिया में। बताएंगे कि भारतीय संविधान में प्रावधान स्रोत का कौन सा युग्म सही है? नंबर फोर का ऑप्शन देखिए आपका, भारत संविधान में जो संशोधन है ना, ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है और राष्ट्रपति के आपातकालीन शक्ति जर्मनी के संविधान से लिया गया है। यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आप इसे ध्यान रखेंगे। गोलकुंडा किला भारत के किस राज्य में है? ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा, गोलकुंडा कहाँ पर है? तेलंगाना में है। किस संगठन ने प्राकृतिक तेलों को उपयोग करके पानी को कीटाणु रहित करने के लिए एक नई तकनीक, नाम है स्वास्तिक, ये स्वास्तिक की शुरुआत की गई है, किस संगठन के द्वारा किया गया आपको ये बताना है। तो option number B C S I R N C L के द्वारा ये बनाया गया है, इसे आप ध्यान रखेंगे। सी एस आई आर का मतलब क्या होता है? नेशनल केमिकल लैबोरेटरी, जो आपका रिसर्च है, ये ध्यान रखिएगा। नंबर सेवन कह रहा है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो ऑप्शन नंबर ए स्वांते पैबे को। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? एट का राइट आंसर अगर आपको पता हो आप कमेंट करके बताएंगे, नेक्स्ट वाले क्लास में आपको इसका जवाब बताया जाएगा। नंबर नाइन है कथन, यहाँ पे आप आराम से देखिए, आउटसोर्सिंग वैश्वीकरण के महत्वपूर्ण परिणामों में से एक है। डब्ल्यू टी ओ की स्थापना 1995 में गैट के उत्तराधिकारी संगठन के रूप में हुई थी। एट लिख करके जो भी आपका जवाब हो कमेंट करिएगा। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील किस राज्य में है? ऑप्शन नंबर सी ओडिशा में आपको ध्यान रखना है। चिल्का झील आप जानते ही हो, ये खारे पानी की लैगून झील है।
कह रहे निम्नलिखित में से कौन टोक्यो ओलंपिक 2020 के उद्घाटन समारोह में भारत का ध्वजवाहक थे, जो कि 2021 में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे बी बता देना है, मैरी कॉम सही जवाब। कौन सा कथन यहाँ पर सही है बताएंगे। नंबर 11 का ऑप्शन देखिए आपका, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया था, सही बात है। और कह रहे लाला लाजपत राय ने आर्य समाज के शक, ये सक्रिय सदस्य थे, यह भी आपका सही है। दोनों कथन सही है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। यहाँ पे बताना है किसने कहा था कि भारत की एकमात्र आशा उसकी जनता से है, उच्च वर्ग शारीरिक एवं नैतिक रूप से मृत है, ये विवेकानंद के द्वारा कही गई थी। टीपू सुल्तान किस वर्ष मैसूर के शासक बने थे? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी, सत्रह सौ बिरासी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये टीपू सुल्तान इस वक्त में सत्रह सौ बयासी में मैसूर के शासक बने थे। भारत के संविधान में इन सब में से कितना मूल अधिकार और कितना कर्तव्य है, तो आपको ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर बी, छः मूल अधिकार और ग्यारह कर्तव्य दिए हुए हैं भारतीय संविधान में। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में कौन योगासन में स्वर्ण जीतने वाली पहली खिलाड़ी बन गई हैं? Option number C Puja Patel. पुस्तक अनहैप्पी इंडिया के लेखक का नाम बताएंगे। ऑप्शन नंबर आपका बी लाला लाजपत राय आपको बता देना है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन नंबर डी 1916 में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है बताइएगा। देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट कह रहा है क्या, नॉर्मली गर्म महासागरीय धाराएं भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती है एवं ध्रुवों की ओर प्रवाहित होती है। ठीक है, समझिए गल्फ स्ट्रीम ना अटलांटिक महासागर की ये गर्म धारा है। ठीक है, फिर आपका क्या कह रहा है, गल्फ स्ट्रीम शीत जल धाराएं होती है, तो ये आपका गलत हो जाएगा ना। तो आपका कौन सा कथन पूछा है सही नहीं है, दूसरा वाला नहीं है, तो यानी कि आपको सी केवल दूसरा सही जवाब हो जाएगा। नंबर फर्स्ट आपका बिल्कुल सही है। बुद्ध ने इन सब में से कहाँ पर ज्ञान की प्राप्ति? ऑप्शन नंबर बी बोध गया में। निम्नलिखित में से कौन एक दिए गए समय में समाज में पुरुषों एवं महिलाओं के बीच समानता की सीमा मापने के लिए एक महत्वपूर्ण सामाजिक सूचक है? लिंग अनुपात। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी वन, माजुली द्वीप जो दुनिया की सबसे बड़ी नदी डेल्टा है कहाँ पर है? ऑप्शन ए असम में। उरुग्वे राउंड अक्सर इन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के संदर्भ में सुना जाता है, ये क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ आपको बता देना है। बिहार में लोकसभा की चालीस सीटें हैं तो राज्यसभा की कितनी है? सोलह। ऑप्शन आपका डी राइट आंसर। विधानसभा का पूछेगा दो सौ तैंतालीस, विधान परिषद पचहत्तर है।
इन चारों में से क्या ऑप्शन आप फिल करेंगे जो कि राज्यों में लोक शिकायत और भ्रष्टाचार शिकायतों पर कार्यवाही करता है? ऑप्शन नंबर सी लोकायुक्त आपका राइट आंसर है। संविधान के बुनियादी ढांचे में संशोधन करने का अधिकार संसद को नहीं है, यह सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निम्न में से लिया गया फैसला था। तो ये आपका option number B Kesavananda Bharati बनाम केरल राज्य में लिया गया फैसला था। भारतीय संविधान में बजट को निम्न में से किस रूप में संदर्भित किया जा सकता है? वार्षिक वित्तीय विवरण आप इसे कह सकते हो। ऑप्शन आपका डी सही जवाब है। पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित सीटों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताएंगे सही है कह रहे हैं। इनका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डी थ्री में किया गया सही है। यह आरक्षण अनुच्छेद तीन सौ समाप्ति की अवधि तक प्रभावी नहीं रहेगा, यह आपका गलत हो जाएगा, इसे आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे मतलब ये ऑप्शन जो पहला सही है तो इसीलिए आपको ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे टिक करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 देखिए कह रहा है केंद्रीय सतर्कता आयोग निम्न में से किसके द्वारा स्थापित किया जाता है? नाम बताइए किसके द्वारा केंद्रीय सतर्कता आयोग, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा भारत सरकार के द्वारा। बताइए 1809 में स्थापित लोकपाल संस्थान बनाने वाला पहला देश कौन सा है? 1809 में ही बन चुका था, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा सी स्वीडन। महाद्वीप या फिर द्वीप किनारों पर निर्मित होने वाली प्रवाल भित्तियों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए तटीय प्रवाल भित्ति कहा जाता है। महाराष्ट्र, गुजरात सीमांत क्षेत्रों के आदिवासियों के बीच लोकप्रिय चित्रकला शैली को क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर डी वर्ली भित्ति चित्रकला के नाम से आप इसे जानते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32 देखिए कह रहा है क्या महानगर योजना समिति का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 243 का अंग हो जाएगा और 243 का जेड ई आप इसे कह सकते हो। ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया सम्मान प्राप्त करने के लिए एक भारतीय खिलाड़ी का नाम है ऑप्शन ए सचिन तेंदुलकर। फहमीदा अजीम जिन्हें 2022 के पुलित्जर पुरस्कार के लिए चुना गया है किस देश से? Option A right answer Bangladesh की है। सामाजिक जागरूकता फैलाने तथा समाज में महिलाओं के उत्पीड़न को रोकने के लिए डायन प्रथा प्रतिषेध विधेयक कब बिहार में लाया गया था? जो बिहार में डायन वगैरह वर्ड चलता था ना, ये आपका ऑप्शन नंबर बी 1999 आपका राइट आंसर है। कौन से उन वास्तुकारों में से एक था जिन्होंने नई दिल्ली और वहां की कई प्रसिद्ध इमारतों की रचना की है? एडवर्ड लुटियंस आपका ऑप्शन नंबर डी। देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हो इंडियन पॉलिटी का क्या रोल है आज के इस क्लास में आपको ज़रूर पता चल रहा होगा। तो आप लोगों को क्लास नंबर फर्स्ट सेकेंड दिया जा चुका है, थर्ड भी मानिए कि आप लोगों के लिए तैयार है, शाम में छः बजे हो सकता है आ जाएगा, आप उसे भी देख लीजिएगा। इंडियन पॉलिटी पे पकड़ बनाइए, बिहार सचिवालय में अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा जाएगा।
लगभग 700 प्लस वन लाइनर आप लोगों को बता करके उसका एमसीक्यू यानी कि जस्ट क्लास के बाद टेस्ट आप लोगों को लगवा दिया है। आप वहां जाकर ज़रूर चेक कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट एनसीईआरटी सार संग्रह करके बना हुआ है। राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी कि एनसीसी की स्थापना वर्ष कितना में हुई थी? ऑप्शन नंबर आपका भी हो जाएगा वर्ष 1948 राइट आंसर। इन सब में से कौन सा है जो भारत का प्रमुख लौह अयस्क निर्यातक बंदरगाह है? ऑप्शन नंबर सी मोरोमुगमाओ बंदरगाह आपका सही जवाब हो जाएगा। नंबर थर्टी नाइन कह रहा है भारत की इन सब में से कौन सी देश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा? ऑप्शन ए बांग्लादेश के साथ कितना? चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लगता है। नेपाल के साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, ध्यान रखिएगा। बताइए कि बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का जो अधिकार है अधिनियम ये किस वर्ष में दे दिया गया था, लागू कर दिया गया था? ऑप्शन नंबर डी 2010 में। निम्नलिखित में से कौन सी भारत सरकार की ग्रामीण विद्युतीकरण योजना है? ऑप्शन नंबर आपका भी हो जाएगा right answer D D U G J Y आपका सही जवाब हो जाएगा। बताइएगा कि विश्व खाद्य दिवस प्रत्येक वर्ष किस डेट को मनता है? तो आपका 42 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 16 अक्टूबर को। ली कार्बुजियर ने किस भारतीय शहर को डिजाइन करने में भारत सरकार की सहायता की थी? ऑप्शन नंबर सी चंडीगढ़ को डिजाइन करने में। महापरिनिर्वाण मंदिर कहाँ पर स्थित है? 44 का ऑप्शन नंबर डी कुशीनगर आपका सही जवाब। यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त मानवता के मौखिक एवं अमूर्त विरासत की श्रेष्ठ कृतियों के रूप में कुडियाट्टम है कहाँ पर? तो ऑप्शन नंबर बताइए 45 का क्या हो जाएगा? कुडियाट्टम कहाँ पे है? बी हो जाएगा सही जवाब, केरल में है। ये नृत्य का पारंपरिक रूप है, ध्यान रखिएगा। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला का नाम बताइए क्या रहा था? Option number B Kalpana Chawla right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष देश में पहली बार ग्राम सभा वर्ष घोषित किया गया था? ऑप्शन नंबर डी 2009-10 का जो समय था ना भारत में, ये ग्राम सभा वर्ष के रूप में मनाया गया था। डी आर डी ए का पूर्ण रूप बताइए क्या होता है? Option number A district rural development agency आपका सही जवाब हो जाएगा। अगर इसका गठन पूछेगा तो 1980 में की गई थी। राष्ट्रीय बीज निगम को इन सब में से किस वर्ष में स्थापित किया गया था? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में। जिला पंचायत स्तर पर पदेन सदस्य कौन होते हैं? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा विधायक और सांसद दोनों होते हैं, ध्यान रखिएगा। यहाँ से देखिए आप लोगों का साइंस का क्वेश्चन स्टार्ट हुआ। इसके साइंस को देखने से पहले आप लोग को अगर यूट्यूब पे नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आता होगा, जो भी आप क्लास देख रहे हो इस चैनल पर, तो आप एक काम करिए, चैनल को पहले अनसब्सक्राइब कर लीजिए, फिर सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला जो बटन होता है उसे प्रेस कर लीजिए। आजकल काफ़ी लोगों का मैसेज और कमेंट आ रहा है कि नोटिफिकेशन क्लास का नहीं आता है। बिल्कुल अभी तीन तीन क्लास पर डे आप लोगों के लिए आ रहा है। हो सकता है क्लास ज़्यादा भी आएगा और हो सकता है नोटिफिकेशन ना मिले, तो उसके लिए सबसे अच्छा है पहले अभी अभी के अभी आप लोग चैनल को अनसब्सक्राइब करके फिर से सब्सक्राइब करिए, फिर से बेल आइकन प्रेस करिए। हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए क्लास का नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आप लोगों के पास आ जाएगा। नंबर फिफ्टी वन कह रहा है क्या वर्टिब्रेटा को इन सब में से कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? वर्टिब्रेटा को ना छः भाग में, इसमें से जैसे आपका मनुष्य है, पक्षी है, स्तनधारी है, सरीसृप है, उभयचर है और जो मत्स्य है, ये सभी आते हैं, ध्यान रखिएगा। छः आपका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन आयोडीन तथा पोटेशियम का प्रचुर स्रोत है? Option A right answer kelp हो जाएगा। मुख की गुहिकाएं, रक्तवाहिकाएं, हृदय इत्यादि निम्न में से किसके साथ रेखित किए जाते हैं? तो 53 का ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, शल्की उपकला के साथ। नीचे दिए गए चार तत्वों में से कौन सा समूह एक इलेक्ट्रॉन का लाभ प्राप्त कर सकता है तथा अपनी बाह्यतम जो कोश है उसको पूर्ण कर सकता है? बताइए, फ्लोरीन, क्लोरीन, हाइड्रोजन और हीलियम। क्या आपका राइट आंसर यहाँ पे होगा? ऑप्शन नंबर आपको सी टिक करना होगा, सिर्फ फ्लोरीन, क्लोरीन और हाइड्रोजन सही जवाब हो जाएगा। नाभिकों में संरचित धागे जैसी संरचनाएं इन सब में से क्या कहलाती है? तो ऑप्शन नंबर डी क्रोमेटिन कहलाती है। वनस्पति पदार्थों के खाद्य में अपघटन की अभिक्रिया इन सब में से ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ऊष्माक्षेपी कहलाता है। यहाँ पे बताइए, एक विलयन के ढाई सौ ग्राम जल में पचास ग्राम चीनी मिला हुआ है, विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत में द्रव्यमान का परिकल्प करें कितना होगा? आपको यहाँ पे जो सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे आपको सबसे पहले क्या करना है, विलयन की, विलयन का जो द्रव्यमान प्रतिशत होता है ना, इसके बराबर फॉर्मूला क्या होता है? ये होता है विलय की मात्रा गुणे सौ बटे विलयन की मात्रा। इसे सॉल्व करिएगा, आपका सोलह दशमलव सात जो है ये परसेंट आएगा, यानी कि सोलह दशमलव छः छः परसेंट आता है, तो वो आपको ऑप्शन में सोलह दशमलव सात दिया हुआ है। पृथ्वी पर आदमी द्वारा लगाया गया दाब न्यूनतम होता है जब वह इन चारों में से क्या कर रहा होता है, बताइए। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, इसका लेवल बिल्कुल भी साइंस का सही दिया हुआ है, इसी पैटर्न पे आपके एग्जाम में सवाल आने भी वाला है। ऑप्शन बी, नींद की स्थिति में क्या होता है, लेट जाता है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे एक बात समझिएगा एग्जाम के बारे में, देखिए BSSC एग्जाम जैसा कि आप लोगों ने सुना ही होगा कि इलेक्शन को लेके हो सकता है डेट बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, कुछ भी होता है। आप इस बात को समझ लीजिएगा, अगर डेट बढ़ता है तो अपने पढ़ाई को हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि बिहार सचिवालय का एग्ज़ाम जब हो जाएगा, एग्ज़ाम होने के टाइम तक में, अभी टाइम अगर है, जो भी तैयारी करने वाले हैं ना, काफ़ी अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, एग्ज़ाम का डेट बढ़ेगा तो भी वो अच्छे से करते रहेंगे। जिनका तैयारी थोड़ा बहुत ख़राब है वो अपना तैयारी को अच्छा कर लें, आपके पास अच्छा खासा मौका अभी है, ठीक है। एग्ज़ाम में क्वेश्चन का लेवल अगर हार्ड आता है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा टाइम आपको मिल जाएगा बिहार सचिवालय के लिए, तो हो सकता है पैटर्न को थोड़ा सा हार्ड कर दिया जाए। उस वक्त कहिएगा पता नहीं का क्वेश्चन जो है कहाँ से पूछा था, जैसा कि आपने bssc में ध्यान दिया होगा, अगर आपको पता हो, आपने एग्ज़ाम दिया होगा या फिर आपने क्वेश्चन पेपर देखा हो, तो आपको ज़रूर इस बात के बारे में अच्छे से पता होगा। तो तैयारी थोड़ा अच्छे से करिए, डेट बढ़े नहीं बढ़े लगे रहिए पढ़ाई में काफ़ी अच्छे से, पढ़ाई को ढीला मत करिएगा। पता नहीं एग्ज़ाम कब लेगा नहीं लेगा, एग्ज़ाम जब लेगा तब पढ़ाई करेंगे, नहीं, ऐसा बहुत लोग सोचते हैं, ऐसा मत करिएगा। नंबर 59 देखिए, अनुवांशिकता की इकाई, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा राइट आंसर क्या, बी। अनुवांशिकता का की इकाई होती है जीन। यह जो सवाल है ना, पृथ्वी पर आदमी द्वारा लगाया गया दाब जो न्यूनतम होता है, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लीजिएगा। यह तो आपको ऑप्शन नंबर बी नींद की स्थिति में लेटता है, ठीक है। आपको पता है ना कि दाब जो है क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगर दाब बराबर पूछेगा तो बल बटे क्षेत्रफल आपको ध्यान रखना है। पूछा जाता है कि वायुमंडलीय जो दाब है इसको हमेशा कितना माना जाता है, इसको वन ए टी एम करके आप ध्यान रखिएगा, हमेशा माना जाता है। जैसे जैसे इंसान जो है ना पृथ्वी से लंबवत ऊपर की ओर बढ़ता है, दाब क्या होता है, कम होता है या ज़्यादा होता है, तो दाब कम होता जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन विद्युत धारा प्रवाहित होने की अनुमति नहीं देता है? नंबर 60 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आसुत जल नहीं देता है। कौन है जो संगति ईंधन ऊर्जा का स्रोत नहीं है? इन चारों में से बताइए, निम्न में से कौन है जो जैव संगति ईंधन ऊर्जा का स्रोत नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नाभिकीय ऊर्जा सही जवाब है। सल्फर की परमाणुकता क्या है? ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, बहुपरमाणुक सही जवाब। किलोवाट घंटा निम्न की इकाई है, किसकी? Option number B right answer, kilowatt घंटा विद्युत ऊर्जा की इकाई होती है। अगर आपसे पूछता है एक किलोवाट बराबर बताइए कितना होता है, एक किलोवाट घंटा बराबर, तो three point six into ten to the power six joule आपको ध्यान रखना है। कोशिका अंगक जो सभी गतिविधियों को नियंत्रित करता है क्या कहलाता है? नंबर 64 का ऑप्शन नंबर बी केंद्रक कहलाता है। अनुप्रस्थ तरंगें क्या है इन सब में से? अगर आपको यहाँ पे ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप क्लास को यहाँ पे रोक लीजिएगा। अनुप्रस्थ तरंग ना, इन तरंगों में माध्यम के कण तरंगों के संचरण की दिशा के लंबवत दिशा में कंपन करते हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही जवाब है।
पोषण नाल के किस भाग में भोजन का अंतिम पाचन होता है? आप जानते हो ना, ऑप्शन नंबर डी छोटी आंत में होता है। बताइएगा कि विद्युत चुंबक के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है। देखिए यहाँ पे ना, वे विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त होने पर अपना चुंबकत्व नहीं खोते हैं, यह आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, क्या होता है, ये अपना जो चुंबकत्व होता है ना, ये खोता है। ठीक है, यह कथन आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा। नेक्स्ट, और बाद बाकी ऑप्शन बी, सी और डी आपका जो है बिल्कुल सही दिया हुआ है। इन्हें अत्यंत भारी बोझ उठाने के लिए अति प्रबल बनाया जा सकता है। इनका उपयोग कबाड़ के चुंबकीय पदार्थों को पृथक करने के लिए किया जाता है। वे लोहे के टुकड़े को आकर्षित भी करते ही हैं। ऊंचाई वाले स्थानों पर रहने वाले लोगों में लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या बढ़ जाती है, क्योंकि क्योंकि ऑप्शन है, क्योंकि ना पर्वतों पर ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है। सही जवाब हो जाएगा। इंद्रधनुष की एक परि प्राकृतिक परिघटना है जो प्रकाश के इन सब में से विक्षेपण से होता है। ठीक है, इंद्रधनुष की प्राकृतिक परिघटना प्रकाश के वर्ण विक्षेपण, यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा, इसी के वजह से होता है। आणविक आकर्षण जिस अवस्था में मजबूत होते हैं वह इन सब में से कौन सी अवस्था है? ठोस वाली। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर। किसी क्षेत्र के सभी जीव तथा वातावरण के अजैव कारक संयुक्त रूप से इन सब में से किससे, इन सब में से परितंत्र से बना होता है। आहार नली में पेशीय संकुचन इन सब में से ऑप्शन नंबर सी क्रमाकुंचन कहलाते हैं। जल में उपस्थित वायुमंडलीय गैसों की उपस्थिति के कारण जलीय जानवर जीवित रहते हैं। यह गैस निम्नलिखित में से किस गुणधर्म के कारण होता है? तो विसरण की वजह से। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। बताया गया कि मानव आहार नाल में भोजन विभिन्न हिस्सों में से किस क्रम में यात्रा करता है? Option number C right answer. पहले मुख में, फिर ग्रासिका, फिर आमाशय, फिर छोटी आंत, फिर आपका बड़ी आंत आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट यानी कि आज का लास्ट है, डाल्टन डाल्टन का आंशिक दाब का नियम निम्नलिखित में से किस समीकरण पर लागू होता है? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। C O plus S two समीकरण पर डाल्टन का आंशिक दाब का नियम लागू होता है। देखिए डाल्टन ने परमाणु संरचना पर सबसे पहले पूछेगा कब, तो 1803 ईस्वी में अध्ययन किए थे। ठीक है, अगर आपसे पूछता है कि सी ओ क्या होता है तो आपको पता है ना, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आज का क्लास भी बिहार सचिवालय के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन आपने देखा, अच्छा लगा होगा। क्लास कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। आप लोगों के लिए हर दिन सुबह में साइंस का क्लास आ रहा है। साइंस का जो आठ हज़ार plus eight thousand plus M C Q series है, उसके लिए प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए बना हुआ है, जिसमें कि आपको आठ हज़ार प्लस साइंस लिख करके पहले science eight thousand plus M C Qs लिखा हुआ है, आप उसे चेक कर लीजिएगा, उसे आप ज़रूर देखिएगा। पच्चीस से ज़्यादा सवाल आपके सचिवालय में तो पूछा ही जाएगा, bssc में भी तीस से ज़्यादा आएगा, बिहार दरोगा में पूछा जाएगा। इन सब की अगर प्रॉपर वे में आप तैयारी कर रहे हो, करना चाहते हो, तो अभी से जो भी क्लास आप लोगों को दिया जा रहा है उसे आप ज़रूर देख करके उस पर अपना कमांड अच्छे से करिए। आपको पता है अड़सठवीं bssc में अच्छा खासा फिर से लेवल रहने वाला है क्वेश्चन का। कट ऑफ तो आपने देख ही लिया है, समझ ही गए होंगे अब कितना पार करना पड़ेगा इस बार। दरोगा में भी सेम कंडीशन है, काफ़ी लोग हैं जो इस बार दरोगा का फॉर्म भरेंगे। सचिवालय का आपने भर दिया है, तैयारी अच्छे से करिए। अगर आपको कुछ कहना हो आप कमेंट करिएगा। आप में से सभी लोगों का जो भी कमेंट करते हैं सारे कमेंट को ध्यान से देखा जाता है, सारे कमेंट को ध्यान से पढ़ा जाता है। कमेंट करके आप बता सकते हैं। जल्द ही मिलते हैं इसके प्रैक्टिस सेट नंबर टेन के साथ।